प्रिय दर्शकों नमस्कार, स्वागत है आपका PARMARTH ASTRO में। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि भोजन की क्या विधि है, किस प्रकार से हमें भोजन करना चाहिए। भोजन के विषय में ऋषियों द्वारा बताई हुई कुछ बातें हैं। दोनों पैर, हाथों को और मुंह धोकर पूर्व की ओर मुख करके मौन भाव से भोजन करना चाहिए। जिसके माता पिता जीवित हों वह दक्षिण की ओर मुख करके भोजन न करें। भोजन करते समय बाएं हाथ से अन्न का स्पर्श न करें और चरण, मस्तक तथा अंडकोश को भी न छुएं। केवल प्राणादि के लिए पांच ग्रास अर्पण करते समय तक बाएं हाथ से पात्र को पकड़े रहें, उसके बाद छोड़ दें। भोजन के समय हाथ घुटनों के बाहर न करें। भोजन काल में बाएं हाथ से जलपात्र उठाकर दाहिने हाथ की कलाई पर रखकर यदि पानी पिए तो वह पात्र भोजन समाप्त होने तक जूठा नहीं माना जाता, ऐसा भगवान मनु का कथन है। यदि भोजन करता हुआ द्विज किसी दूसरे भोजन करते हुए द्विज को छू दे तो दोनों को ही भोजन छोड़ देना चाहिए। रात्रि को भोजन करते समय यदि दीप बुझ जाए तो भोजन रोक दे और अन्न का दाएं हाथ से स्पर्श करते हुए मन ही मन गायत्री स्मरण करें। पुनः दीप जलाने के बाद ही भोजन आरंभ करें। अधिक मात्रा में भोजन करने से आयु तथा आरोग्य का नाश होता है। उदर का आधा भाग अन्न से भरे, चौथाई भाग जल से भरे और एक चौथाई भाग वायु के आने जाने के लिए खाली रखें। भोजन के बाद थोड़ी देर तक बैठें, फिर सौ कदम चलकर बाईं करवट से कुछ देर तक लेटे रहें तो अन्न ठीक पचता है। भोजन के अंत में भगवान को अर्पण किया हुआ तुलसी दल भक्षण करना चाहिए। तो यह थी भोजन के विषय में कुछ विशेष बातें जो ऋषियों द्वारा कही गई थी। अब आगे जानते हैं हमको भोजन आरंभ करते समय क्या करना चाहिए। सर्वप्रथम ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का उच्चारण करके अपने आगे जल से चार अंगुल का चौकोना मंडप बनाएं और उसी पर भोजन पात्र रखकर उसमें घृत सहित व्यंजन रखें। अपने दाहिनी तरफ जलपात्र रखें, फिर भगवत बुद्धि से अन्न को प्रणाम करके यह मंत्र बोलें। ॐ ब्रह्मार्पणं ब्रह्म हविर् ब्रह्माग्नौ ब्रह्मणाहुतं ब्रह्मैव तेन गन्तव्यं ब्रह्मकर्म समाधिना। त्वदीयं वस्तु गोविन्द तुभ्यमेव समर्पये गृहाण सुमुखो भूत्वा प्रसीद परमेश्वर।
इस मंत्र का उच्चारण करते हुए अन्न में तुलसी दल छोड़कर जल सहित अन्न भगवान नारायण को अर्पण करें। उसके बाद हाथ में जल लेकर के थाली के ऊपर से घुमाते हुए छोड़ दें, यह मंत्र बोलते हुए। ओम नाभ्या आसीदन्तरिक्षगुं शीर्ष्णोद्यौः समवर्तत पद्भ्यां भूमिर्दिशः श्रोत्रात्तथा लोकान् अकल्पयन्न। परमेश्वर की नाभि से अंतरिक्ष, सिर से द्युलोक, पैरों से भूमि और कानों से दिशाओं की उत्पत्ति हुई। इस प्रकार परमात्मा ने समस्त लोकों की रचना की। यह इस मंत्र का अर्थ है। इस मंत्र के द्वारा आप भोजन की थाली के ऊपर से जल घुमा करके छोड़ दें। उसके बाद ओम अमृतोपस्तरणमसि स्वाहा, इस मंत्र से आचमन करके आगे दिए हुए इन पांच मंत्रों से क्रमशः एक एक को पढ़कर एक एक ग्रास अन्न जो बेर या आंवले के फल के बराबर हो मुख में डालें। ओम प्राणाय स्वाहा, ओम अपानाय स्वाहा, ओम व्यानाय स्वाहा, ओम समानाय स्वाहा, ओम उदानाय स्वाहा। इसके बाद पुनः आचमन करके मौन होकर यथाविधि भोजन करें। तो इस प्रकार हमें भोजन करना चाहिए। भोजन की यह विधि है। इस प्रकार भोजन करने से आयु और आरोग्य की प्राप्ति होती है। यही हमारे ऋषियों का कथन है। इसी प्रकार और भी लाभदायक वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसी प्रकार की और लाभदायक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम।